नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel MS digitals में। आज के इस वीडियो में आपको बताएंगे कि यदि आपने कोविड वैक्सीनेशन के जो तीनों डोज लगा लिए हैं, आपका प्रीकॉशन के जितने डोज थे वन, टू और थ्री, यदि आपने बूस्टर डोज भी लगवा लिया है तो बूस्टर डोज का जो सर्टिफिकेट है वो आप Kaise download karenge वो हम आपको इस वीडियो में बता रहे हैं। वीडियो यदि अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करेंगे। सबसे पहले देखिए आपको गूगल ओपन करना है, मोबाइल पर भी आप कर सकते हैं। इसके पहले भी हमने काफ़ी वीडियो अपलोड किए हुए हैं, आप Whatsapp के जरिए भी निकाल सकते हैं। यदि ये निकालना चाहते हैं आप तो आप हमारे चैनल के पेज पर वीडियो के जो प्लेलिस्ट डली हुई है उस पर जाके आप वैक्सीनेशन के लिए जो सर्टिफिकेट के वीडियो डले हैं उन्हें देख सकते हैं। आप Whatsapp के जरिए भी आप निकालने का उसमें एक वीडियो है उससे भी आप निकाल सकते हैं। अभी हम आपको वेब के जरिए मोबाइल से निकालना चाहते हैं मोबाइल से निकालें, कंप्यूटर से निकालना चाहते हैं कंप्यूटर से, आप जैसे भी आप ओपन करना चाहते हैं ओपन कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको गूगल ओपन करना है और गूगल पर आपको सर्च करना है CoWIN, C O W I N। ये देखिए इस तरह से कोविन लिखकर आप सर्च कर लेंगे। जैसे ही सर्च करेंगे पहली वेबसाइट आएगी कोविन, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पर देखिए रजिस्टर और साइन इन का एक ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको यहाँ पर क्लिक कर देना। होम पेज पर, यहाँ पर ये वेबसाइट का होम पेज है, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे अब देखिए यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर मांगेगा, तो जिस मोबाइल नंबर से आपने वैक्सीनेशन करवाया है, जो रजिस्टर्ड करवाया नंबर, वो नंबर आपको यहाँ पर फिल कर देना है। तो चलिए हम एक नंबर फिल करके भी दिखाएंगे आपको। इसके बाद जब आप यहाँ नंबर फिल कर लेंगे, गेट ओटीपी का ऑप्शन दिखाई देता है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे देखिए एक ओटीपी आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर सेंड हो जाएगा, जो आपने यहाँ पर दिया हुआ है वो ओटीपी आपको यहाँ पर फिल कर लेना है। तो चलिए ओटीपी आ गया, हम ओटीपी फिल कर देते हैं। अब जब ओटीपी आप फिल कर लेंगे उसके बाद देखिए यहाँ पर वेरीफाई एंड प्रोसीड का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे देखिए आपके सामने ये ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर आपको आपका नाम दिखाई देगा, उसके बाद आपका रेफरेंस आईडी दिखाई देगी, कोड दिखाई देगा, फोटो आईडी और यहाँ पर आपको बर्थ ईयर दिखाई देगा। तो ये सारी चीज़ आप देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर देखिए डोज वन कौन सा आपको डोज लगा, कोविशील्ड लगा है या को, जो भी आपको लगा है यहाँ पर दिखा देगा, कोवैक्सीन है। उसके बाद डोज टू आपको कब लगा है वो भी दिखाई देगा। उसके बाद थर्ड में आपका प्रीकॉशन डोज, तो यहाँ पर ये तीनों डोज लगा हुआ है। उसके बाद देखिए यहाँ पर आप जब तीसरे डोज में जाएंगे, देखिए राइट का निशान ध्यान रखिएगा, ये राइट का निशान लगा हुआ है मतलब आपको वैक्सीनेशन हो चुका है। कब हुआ है वो डेट भी दिखाई देगी आपको। उसके बाद देखिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन आता है सर्टिफिकेट, तो आपको क्या करना है, ये सर्टिफिकेट पे यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर नीचे आपको Vaccination Certificate का ये ऑप्शन दिखाई देगा और यहाँ पे ये डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, ये डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे ये देखिए आपका सर्टिफिकेट यहाँ पर डाउनलोड होने लगेगा। ये देखिए ये आपका सर्टिफिकेट यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है। इसको आपको ओपन कर लेना। ओपन करने के लिए ध्यान रखिएगा आपके कंप्यूटर पर पीडीएफ रीडर होना चाहिए, एडोब एक्रोबैट का जो सॉफ्टवेयर है वो इंस्टॉल होना चाहिए, तभी आप इसे ओपन कर पाएंगे। नहीं है तो आप गूगल पर सर्च कर लें और सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर लीजिए। उसके बाद इसे ओपन कीजिए। मोबाइल पर यदि नहीं है तो मोबाइल पर भी आपको इसके लिए एडोब एक्रोबेट रीडर ज़्यादातर मोबाइल में रहता है, यदि नहीं है तो आपको वो इंस्टॉल कर लेना है ऐप प्ले स्टोर पर जाकर, उसके बाद इसे ओपन करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करके इसे ओपन करेंगे तो ये देखिए आपका सर्टिफिकेट यहाँ पर ओपन हो जाएगा, सर्टिफिकेट फॉर कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन। यहाँ पर आपको बूस्टर डोज का भी दिखाई देगा, तो हम थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करके दिखाते हैं आपको। यहाँ पर देखिए आपको ये सारी डिटेल दिखाई दे रही है, one by two, two by two और प्रीकॉशन डोज। जो बूस्टर डोज आपको लगा प्रीकॉशन डोज, उसका भी डिटेल यहाँ पर दिया हुआ है। यहाँ पर आपको देखिए कौन सी लगी है, उसके बाद बैच नंबर, ये सारी चीज़ें आपको दिखाई दे रहा है। और यहाँ पर आपको ये क्यू आर कोड आपका डिटेल दिखाई देगा। तो इस तरह से आप घर बैठे आपका जो बूस्टर डोज का प्रीकॉशन डोज का जो सर्टिफिकेट है वो डाउनलोड कर सकते हैं, मोबाइल पर भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो हमें उम्मीद है ये जो तरीका हमने आपको बताया डाउनलोड करने का, ये एकदम आसान है। या व्हाट्सएप पे करना तो आप व्हाट्सएप पे करने के लिए पुराना वीडियो देख सकते हैं हमारा। वीडियो और जानकारी यदि अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। साथ ही चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि ऐसी ही जानकारियाँ आपको मिलती रहे। चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छी सी नई जानकारी के साथ।